मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि अगर मेरा बेटा ड्रग करिये सेक्स करिये और भी कही एक्टिविटीज के नाम गिये थे अच्छा मैं हूं अरादना और आप देख रहे हैं पाइदान पाइदान दब बिनी मुझे लगता है इन दिनों शारुक से जादा प्राउड फादर और कुई नहीं हो सकती तो मुझे अगता है कि शारुक यू शूड बेरी बच्चे या बेटा उसकी बात को सच साबित करते सार्थक करते तो उससे जादा प्राउड की बात और किसी फादर की नहीं हो सकती तो मुझे अगता है कि शारुक यू शूड बेरी बच्च प्राउड ऑन यूर सन क्योंकि हाल ही में आरेन खान शारुक के बड़े सुपुत्र आरेन खान एक क्रूज ड्रग पार्टी में र कोई केस चलेगा नहीं चलेगा वो सब कहा नहीं जा सकता और पता भी नहीं कि ऐसा कुछ फोनने वाला है भी है या कि नहीं लेकिन बात यहां पे सिर्फ यह आती है कि मैं देख रहे हूं कि बहुत सारे बड़े करेक्टर बहुत सारे बड़े एक्टर अक्रिस और कुछ तो पकड़ा गया है कुरूज पे ड्रग पार्टी के अंदर, but still he is child, 14 साल का एक बच्चा है हो, फिर जाहे वो सुनने सेटी हो, जाहे अजय देवगन हो, जाहे अलिया भठू, जाहे मिक्का जैसे कुछ और भी कलाकार, एक से बढ़ करें, सामने आ के स्टेटमेंट दे रहे ह हाना के सलमान शारू के बहुत अच्छे दोस्त रहे हैं और अभी भी उनके कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मुझे लगता है सलमान सबसे आगे बढ़कर उनको सपोर्ट करते हैं, हाँ वो एक बात और है कि एक दौर था जब उनके सलमान और शारू की बीच में थोड़ी स कर रहे थे बहुत अच्छा काम कर रहे थे सब उनके सपोर्ट में आ गया है यहां भी बहुत सीधी सबात नहीं समझ में आ रहे है किसी को कि जब शुषान सिंह राजपूत जिन्होंने शुसाइड किया था या उनका मडरवत आस तक लियर नहीं हो पाया तब ये दिगज कल कार तब बॉलीवुड के महान कला कर कहा थे तब किसी ने एक बार भी बढ़कर क्यों नहीं बोला कि हाँ शायद कुछ तो गलत हुआ होगा इसके साथ वह सिंगल फाइटर था उसने अपनी लाइफ में जो भी अचीवमेंट्स किये वो खुद के दंपे कि वो किसी बड़े स्टार का बेटा या बड़े डिरेक्टर का बेटा या किसी इंडरस्ट्री से बिलॉंग करता हुआ इंसान नहीं था शायद यह एक इसी कोई कहते हैं यह एक बड़े एक्जांपल इंटेम नेपोटिजम का यह बॉलीबुड में नेपोडिजम टाइम टू टाइम अपना अपना रूप दिखा देता है और भी लोग कैसे इंग्नॉर कर सकते हैं चीजों को आज आरेन को जिस तरह से लोग सपोर्ट करने में आगे बढ़ बढ़ के स्टेट्मेंट दे रहा हैं और मीडिया को क्लियर कर रहे हैं कि नहीं आरेनिस वेरी नाइस बॉई उसको फसाया जा रहा है तो मुझे समझ में नहीं आता यह परस्नली बतारी हूं कि मुझे बहुत जादा बुरा लग रहा है कि कि किने ड्यूल फेसेज लोग हैं यहां पर और बोलते हैं कि बॉलीवूट इस फैमिली यह फैमिली होती है कि जहां एक इंसान जो रंगे हाथ तो पकड़ा कि उसको आप इतनी सफाई से बचानी की कोशिश करें कि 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 खान का बेटा है क्य लगी है तो प्लिस लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हां अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ रिलेवेंट बात की है तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करना मत पूलेगा थैंक यू